तो आप सभी को पता भी होगा या नहीं पता तो मैं बता देता हूँ पहले Motorola की पैड़फोन से यह जाना जाता था मतलब slider की पैड़फोन, flip की पैड़फोन यह जादा तर Motorola लाँच करता था बट बीच में gap सा हो गया था Motorola की यह की पैड़फोन फिर वापसी किया, मतलब comeback किया Motorola ने स्मार्टफोन से आप सभी ने देखा होगा काफी सारे स्मार्टफोन इस समय लाँच करें बट फिर एक बार अपना की पैड़फोन Motorola लेके आया है तीन की पैड़फोन मेरे पास इस समय है जो की काफी हाली में लाँच किया है Motorola ने, यह है Motorola A10 यह है Motorola A50 यह है Motorola A70 मैं इस वीडियो में इस तीनो फोन का हर एक चीज़ बताऊँगा मतलब तीनो एक ही साथ unbox भी करूँगा सब चीज, मतलब comparison भी मैं इसी वीडियो में इन तीनो फोन का कर दूँगा एक बैटरी मिल जाती है तीनो की बैटरी सेम है 1750 mAh की यह थोड़ा महेंगा है, यह उससे कम है, यह उससे भी जाता कम है तो बैटरी भी उसी हिसाफ से दूस्तों बढ़ाती नहीं चाहिए बट तीनो में बैटरी सेम दी गई है जैती इन तीनो फोन की कुछ छोटी सी box content तो यह है मेरे पास में तीनो फोन A10, A50, A70 और मैंने तीनो कोई बूट कर लिया है अब मैं तीनो फोन का इस specification आपको बताऊँगा जितना मैंने experience किया वो भी मैं आपके साथ सेयर करूँगा बट उसे पहले price को जान ला है तो यह फोन आपको Motorola A10 14 सव में मिलेगा Motorola A50 आपको 17 सव में मिलेगा and Motorola A70 आपको 2000 की price range में मिल जाएगा इन तीनो फोन को आप replace भी करा सकते हैं अगर आपका फोन दो साल के अंदर ही खराब हो जाता है and इन तीनो फोन में आपको 2 साल की domestic warranty भी मिलती है तीनो फोन में आपको दोस्तो plastic body देखने को मिल चाएगी पट यह जो A70 का plastic body वो थोड़ा different है मतलब थोड़ा high quality अच्छे good quality का आपको plastic मिलता है and यह दोनों मुझे same लगता है A50 and A10 का and आपको Motorola A10 और A50 में सिर्फ dark blue का यह option देखने को मिलता है बट वहीं दोस्तों आपको Motorola A70 में rose gold का भी option देखने को मिलता है जो कि इस वक्त मेरे हाथ में है मतलब कि A70 में आपको 2 color option मिलता है dark blue and rose gold का पहले में A10 और A50 के build quality की बात गरूँ तो plastic body दोनों में ही दिया गया है same तरह का material भी उसकिया गया है keypad में आपको same तरह का keypad मतलब मिल जाएगा fiber वाला keypad आपको देखने को मिल जाता है तो यह काफी अच्छा है इस price range में and दोस्तों display आपको दोनों का ही same मिलता है 1.8 inches का and resolution भी आपको इन दोनों phone में Motorola A10 and A50 में same ही देखने को मिलता है 128 x 160 pixel की QVGA display आपको मिलता है and वहीं दोस्तों A70 की बात करें तो आपको A70 का थोड़ा सा जो back का plastic है वो थोड़ा different मिलता है मतलब अच्छे quality का दिया गया है 320 x 240 pixel की आपको display की resolution मिल जाती है and इस phone का थोड़ा की पैड है न दोस्तों A70 का वो थोड़ा metal वाले यूज़ करते है मतलब थोड़ा hard quality का की पैड है मतलब strong मतलब खराब नहीं होगा बस हलका सा long term तक अगर आप यूज़ करते हैं यहीं इन दोनों फोन के keyboard में अंतर आपको मिल जाता है तो price का difference आपको समझ में आ रहा होगा वहीं आप देख सकते हैं A10 में आपको कोई camera setup नहीं मिलता है वहीं आपको दोस्तों A50 में एक camera मिलता है 0.3 megapixel का and वहीं A70 में आपको एक camera दिया गया अगर इस phone से photo कीचा जाए मतलब emergency case में आप इस phone के भी camera को use कर सकते हैं तीनों फोन का site review करें तो phone के right और left side में आपको कोई setup नहीं मिलता है इन तीनों फोन में and phone के उबर की तरफ तीनों फोन में आपको flash light मिलता है phone के नीचे की तरफ तीनों फोन में आप देख सकते हैं दोस्तों आपको एक microphone दिया गया है एक object option दिया गया है and एक आपको charging port दिया गया है and तीनों फोन में उबर की तरफ आप देख सकते हैं front में आपको एक speaker दिया गया है ये calling के लिए speaker है पीछे की तरफ एक एक स्पीकर दिया गया है यह दोस्तो आपको media sound के लिए स्पीकर दिया गया है दोस्तो इन एंड experience की बात करें तो Motorola A10 और A50 दोनों ही same experience देता है मतलब दोनों का shape and size सब कुछ same है and weight की बात करें तो दोनों ही phone का weight भी same आपको मिलता है 81.9 ग्राम का यह दोनों phone है A10 and A50 वहीं दोस्तों Motorola A70 आपको 7.6 ग्राम थोड़ा सा extra मिल जागा इन दोनों phone से comparison में मतलब 89.5 ग्राम का यह phone आपको मिलता है तीनों ही phone में आपको internal storage चार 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 अबी की मिलती है तीनों ही phone में आपको RAM चार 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 अबी का मिलता है तीनों ही phone में आपको expandable memory 32GB तत मिल जाएगा तीनों ही phone में आप दो SIM के साथ एक micro SD card यूज़ कर पाएंगे और दोस्तों वहीं आपको Motorola A10 और E50 में phone की memory आपको 1600 लोगों की मिल जाएगी audio player का option मिल जाता है चिप लगा कर आप video देख सकते हैं audio सुन सकते हैं बड़ दोस्तों इस phone में Motorola A70 में थोड़ी video quality आपको अच्छी मिलेगी क्योंकि resolution थोड़ा सा बढ़ जाता है इन दोनों फोन के comparison में एं तीनों इफोन में तीन game दिये गया है जो कि बिल्कुली free है आप हमेशा जब तक ये phone देगा तब तक आप केल सकते हैं आपको काफी cool सा feature मिलता है wireless FM का A10 के box में तो mention कर दिया गया था कि wireless FM इसमें supported है और काफी properly work भी करता है मैंने check भी किया है बट इन दोनों के box में mention नहीं किया गया इन दोनों फोन में भी दिया गया इसमें मैंने check किया Moto A50 में ये भी A10 की तरह work करता है बट वहीं A70 में जब मैं गया तो ये without wire YC नहीं दे रहा था मतलब इसमें wireless FM का लगता है support तो दिया गया बट दोस्तों work नहीं करेगा खरकर करकर आवाद सुनके आप पक जाएंगे अब घर बैटेगी अपना business का हाई बट रीडियो शिची पासार जब्दीगी को सजागे है ये अपकी और हमारे पुलकते है ये मैं यूज किया हो तब मैं बता रहा हूँ फाल तो फेक नहीं बता रहा हूँ दोस्तों तीनों ही फोन में आपको increase text का option दिया गया है मतलब तीनों ही फोन में आप text को increase कर देंगा अगर किसी का आक में problem है मतलब दिखता नहीं तो आप text को increase करके बड़ा साइज का text देख सकते हैं यही तीनों की pad phone है Motorola के जो हाली में launch हुए है जितना मैंने experience किया जितना मैंने जा अगर सकते हैं मतलब खराब नहीं होगा किपैट फोन आते हैं आइटल के या बहुत सारे companies के आते हैं carbon के या तो आप कहें लावा के पर दोस्तों मैं कहूंगा कि लावा पे भी आप जा सकते हैं एक फोन आता है लावा का लावा A3 power जो की 1300 का है दोस्तों उसमें आपको ROM मि मिल जागा 32 MB का बैटरी भी 25-75 mAh की मिल जाती है मतलब इन तीनों फोन के कंपरेजन में ज्यादा बैटरी ज्यादा स्टोरेज मिलती है तो उस पर भी आप जा सकते हैं बट यह मोटो कंपनी है नई कंपनी है इस पर भी आप जादा भरोसा दिखा सकते हैं कि पैट फोन है आपको क्या ही चाहिए होता है लॉंग टाइम तक ठीका रहा है बस यही मंगता है तो आप एस वीडियो में इतना है अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए वीडियो को भी लाइक कर देजे और कुछ भी सुझाओ चाहिए मतलब कुछ भी आपको पूछ रहा है इन तीनों फोन के बारे में कमेंट बॉक्स में बे हीजक पूछ सकते हैं तक लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए जय है जय भारत मेरा नाम है आदेते आप सभी देख रहेते रॉयल टैक प्रो